So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे BHEL के भारत बारे में, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड। यहाँ पर इस स्टॉक ने, जैसे कि हमने परसों के दिन ही इस पर एक वीडियो बनाया था, एक डिटेल्ड वीडियो बनाया था मैंने सैटरडे के दिन, और मैंने बोला था कि मंडे के दिन ये स्टॉक बढ़ने वाला है और किस तरीके से बढ़ेगा, मैंने पूरे के पूरे लेवल्स आपके सामने क्लैरिफाइड किए थे। और वही अगर आज की बात करूँ तो स्टॉक ने तगड़े रिटर्न दिए हैं। सो गाइस, यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि मिलने वाला है बड़ा टारगेट। तो जिस तरीके से स्टॉक ने आज रिटर्न दिए हैं, जिस तरीके से मार्केट ने आज मोमेंटम बताया है, उस तरीके से ये बात तो क्लियर हो जाती है कि बड़ा टारगेट मिल सकता है, क्योंकि अगर मार्केट पॉजिटिव रहेगा तो बाकी सारे स्टॉक्स में भी अच्छे रिटर्न मिलने वाले हैं। तो गाइस, कल बड़ा धमाका हो सकता है। कल के लेवल्स आपको इस वीडियो में जानने के लिए मिलेंगे, आपको जानना होगा, बेचने की गलती बिल्कुल भी मत करना। तो यहाँ पर लेवल्स को डिस्कस कर लेते हैं। तो गाइस, अगर आप अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तो चलते हैं BHEL के ऊपर। सो गाइस, यहाँ पर हम आ गए हैं BHEL के ऊपर, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड। बात करें आज के कारोबार की तो उनपचास रुपये के प्राइस पे स्टॉक ने आज दी है क्लोजिंग। दो रुपये सत्तर पैसे तक की बढ़त हमें इस शेयर में देखने को मिली है। 5.83% के हिसाब से जो इम्प्रूवमेंट हमें इस शेयर में देखने को मिला है काफ़ी ज़्यादा शानदार है। और गाइस, वही अगर बात करें आज क्या अपसाइड डाउन्स मोमेंटम आए हैं इसमें, तो भी जान लेते हैं। यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक सैंतालीस रुपये के प्राइस पे आज ओपन हुआ था। उनचास रुपये दस पैसे का स्टॉक ने सीधा लगाया हाई और लो भी लगा था आज छियालीस रुपये जीरो पाँच पैसे का। सोलह पॉइंट तिरसठ हज़ार करोड़ का मार्केट कैप वाला यह शेयर है, बिल्कुल मिड कैप की कैटेगरी में आ जाता है। तो गाइस, यहाँ पर हमारा जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है इस स्टॉक को लेकर वो है इसके चार्ट पैटर्न, तो उसे हम अभी डिस्कस कर लेते हैं। So guys, first of all अगर हम बात करें तो 15 मिनट के चार्ट फ्रेम पर हम इस इसे डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें देखने को मिलेंगी। एक चैनल आपको देखने को मिलेगा जो बिल्कुल एक राइजिंग वेज पैटर्न जैसा दिखाई दे रहा है।
यहाँ पर गाइस अगर देखा जाए तो राइजिंग वेज पैटर्न को हम एक बेयरिश पैटर्न भी कहते हैं, बट यहाँ पर अगर देखें तो डिपेंड करता है कि उसे किस तरह ब्रेकआउट मिला है या फिर ब्रेकडाउन मिला है। अगर यहाँ पर ब्रेकडाउन मिल जाता तो हो सकता था कि बड़ी गिरावट आ जाए, बट यहाँ पर मिला है गाइस बिल्कुल एक ब्रेकआउट। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक को पहले रेजिस्टेंस यहाँ पर इसने शो किए, फिर इसने सपोर्ट यहाँ पर शो किए हैं, बिल्कुल अपसाइड डाउन्स मोमेंटम यहाँ पर स्टॉक ने बताया है और फाइनली स्टॉक ने दिया है एक ब्रेकआउट। और इसी की बदौलत जो इसमें जो तगड़ा है मोमेंटम आया है काफ़ी शानदार है। और यहाँ पर कल के दिन हो सकता है कि ये बिल्कुल रिटेस्ट करके और भी ज़्यादा ऊपर जाए। तो गाइस आने वाले कुछ दिनों तक इसमें तेज़ी रह सकती है। तो और पैटर्न को हम समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर अगर बात करें वन डे के टाइम फ्रेम पर, तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हो कुछ ऐसे पैटर्न है। यहाँ पर बिल्कुल स्टॉक रेजिस्टेंस, यहाँ पर एक ब्रेकआउट मिला था गाइस, और मैंने क्लियरली बोला था कि ये स्टॉक जैसे ही ब्रेकआउट मिला है तो हल्का सा नीचे आएगा, और बिल्कुल ही नीचे आया भी। और कई लोगों ने यहाँ पर पैनिक सेलिंग में, यहाँ पर पैनिक सेलिंग यहाँ पर हुई भी है, जिस कारण से यहाँ पर स्टॉक गिरे हैं। वही अगर देखा जाए तो स्टॉक ने यहाँ पर मैंने क्लियरली बोला था कि ये रिटेस्ट करके जंप लगाएगा और वही हमें देखने को मिलेगा। काफ़ी दिनों बाद जो रेड कैंडल्स बनी थी उनके बाद जो पॉजिटिव कैंडल ए वाली बनी है, इसने यहाँ पर होप, अ, जनरेट कर दी है और बिल्कुल यहाँ से स्टॉक ऊपर जाएगा। यहाँ पर तो 52 का टारगेट आने वाले एक या दो दिनों में अचीव होगा ही होगा। वही गाइस अगर बढ़े आगे और देखें बड़े टाइम फ्रेम पर कि क्या स्टॉक आगे ऐसा ही बढ़ेगा, तो चलते हैं बड़े टाइम फ्रेम पर। तो बड़े टाइम फ्रेम पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में आप देख सकते हो ऑलरेडी दो बार यहाँ पर रेजिस्टेंस है एटी रुपीज़ के लेवल पे, और उसी की बदौलत स्टॉक काफ़ी ज़्यादा नीचे आए भी थे। वही अगर आप देखोगे तो स्टॉक्स में ब्रेकआउट भी मिला था, ब्रेकआउट मिलने के बाद स्टॉक ऊपर गया, फिर रिटेस्ट करके एक यहाँ पर जंप आ सकता है। तो बिल्कुल गाइस ऐसी ही छोटी-छोटी चीज़ों से यहाँ पर प्रॉफिट बनता है और आपको इन्हीं छोटी चीज़ों का ध्यान रखना होगा। और यहाँ पर एटी रुपीज़ के आसपास का टारगेट तो ईजिली मिलने वाला है। बड़े टाइम फ्रेम की बात करें वन मंथ के टाइम फ्रेम की, तो यहाँ पर आप देखोगे तो कई बार इसे इस जोन पे, अ, रिजेक्शंस थे और यहाँ पर ही ब्रेकआउट मिलने के बाद रिटेस्ट करने के बाद जो जंप लगाया था काफ़ी शानदार था। तो इसी की बदौलत हमें अस्सी रुपये का टारगेट यहाँ पर मिलता है। तो गाइस बढ़ते हैं आगे और देखते हैं क्या वॉल्यूम्स है इस स्टॉक में।
वॉल्यूम की अगर बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो थ्री करोड़ के आसपास ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल रहा है। यस्टरडे यानी बात करूँ मैं लास्ट फ्राइडे की तो यहाँ पर आपको थ्री करोड़ का ही देखने को मिलेगा। ओवरऑल वन मंथ की बात करूँ, वन वीक की बात करूँ या यस्टरडे या फिर आज ही, थ्री करोड़ से ऊपर के शेयर्स यहाँ पर डिलीवर किए जा रहे हैं, जो है काफ़ी शानदार चीज़। और वही अगर देखोगे तो हंड्रेड परसेंट बाइंग के लिए कहा जा रहा है। तो गाइस ओवरऑल BHEL को अगर कहें तो यहाँ पर ten out of ten number हम दे सकते हैं अगर इसके पैटर्न्स को देखेंगे तो। वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you.